Hello everyone, welcome to Pariksha zone, शिक्षा से परीक्षा तक। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल परीक्षा जोन में। तो आज जो हम करने वाले हैं वो हमारा previous year paper होगा एक, ठीक है। हमने पूरा पेपर लिया है, ट्राई करेंगे हम उस पूरे पेपर को आज सॉल्व करने की, नहीं तो हम कल वाली क्लास में पूरा सॉल्व कर लेंगे, दो क्लासेस में पूरा पेपर सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि ठीक है, क्योंकि हमारी क्लास की टाइमिंग थर्टी टू फोर्टी मिनट होती है। प्लस मैंने कुछ बच्चों के डाउट्स भी लिए हैं जो ग्रुप में आए थे मेरे पास, तो हम सभी उन्हीं को आज सॉल्व करेंगे। और देखना जैसा पेपर एग्जाम, बिल्कुल जो एग्जाम में आया हुआ वही पेपर मैंने लिया है, previous year paper है। जब सॉल्व करा दूंगा उसके बाद बताऊंगा भी कौन सा पेपर था, कौन सी शिफ्ट का पेपर था, आप जाके चेक कर लेना, ठीक है। कोई मैं अपनी तरफ से क्वेश्चन नहीं बना के लाया हूँ, सब previous year paper में जो ईजी है तो ईजी होगा, हार्ड है तो हार्ड होगा सबके लिए, ठीक है। तो वो previous year paper का क्वेश्चन है, for main focus for SSC railway और DRDO, MTS and railway group D, मतलब railway के सभी एग्जाम और एसएससी के सभी एग्जाम जिसमें भी मैथ्स आती है उनके लिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चंस का लेवल आज हमारी पहली क्लास है previous year paper की, तो थोड़ा क्वेश्चंस आपको इजी लग सकते हैं, ठीक है। मैंने जानबूझकर हार्ड नहीं रखे हैं, क्योंकि अगर आपको हार्ड पेपर लिया था कोई हार्ड शिफ्ट का तो आपको परेशानी होती फिर इतना हार्ड करने में। तो एक बार ईजी कीजिए, फिर हम हार्ड शिफ्ट के पेपर भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए तो क्लास को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे चार अंकों की सबसे छोटी संख्या में जोड़ने पर प्राप्त योग तीन, चार, पाँच और छह से विभाज्य हो, ठीक है। तो देखिए कह क्या रहा है भाई, सबसे छोटी से छोटी संख्या क्या होगी, एक हजार। और जो आपको ये नंबर दिए ना तीन, चार, पाँच, छह, इनका लेना पड़ेगा आपको एलसीएम। क्या हो जाएगा, तीन, एक, चार, पाँच, दो, और यहां से क्या निकल आएगा, इसका दो आ जाएगा, तो दो पाँच बचेगा, तो कितना हो गया, फाइव टू जा टेन, टू जा ट्वेंटी, बीस या साठ, तो इसका एलसीएम कितना आ गया, साठ आ गया, ठीक है। अब एलसीएम तो साठ आ गया। अब पूछा क्या उसने, कौन सी छोटी से छोटी संख्या इसमें एक हजार में ऐड की जाए जो ये पूरे तरीके से विभाजित हो जाए चार, तीन, चार, पाँच और छः से। तो अगर मैं साठ से इसको विभाजित कर दूंगा तो मुझे पता है तीन, चार, पाँच, छः से भी हो जाएगी, क्योंकि वो उसी का एलसीएम है। तो करें साठ से, तो साठ से किया तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो आप क्वेश्चन ना वीडियो रोक के सॉल्व करना, क्योंकि अगर मैं रुकूंगा थर्टी सेकंड्स के लिए आपके लिए तो टाइम बचेगा ही नहीं इतना, ठीक है। मैं दस सेकंड के लिए फिर भी रुक जाऊंगा, बट आप वीडियो रोक के सॉल्व करना, ना हो सॉल्व तो फिर सॉल्यूशन समझना, फिर भी अगर सॉल्व हो जाए तो एक बार सॉल्यूशन जरूर देखना, जिससे आपको अगर मैं कुछ नए तरीके से करूँ तो आप समझ सको। तो यहाँ पे क्या बचेगा, चालीस, जीरो उतार लिया हमने चार सौ। अब छः का टेबल पढ़िए, आ, मेरे को पता है छः छः छत्तीस, छः सत्ते बयालीस, मतलब चार सौ बीस होगा अगर मैं सात पे दूंगा। तो मैं इसमें अगर चार सौ बीस करता हूँ तो मेरा बीस कम पड़ रहा है, तो मैं इसमें बीस ही ऐड कर दूंगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन। अगर मैं एक हज़ार बीस को साठ से भाग दूं तो देख लो साठ से भाग दे के छः से जीरो कट जाएगा, छः कम छः, चार बचेगा, छः सत्ते बयालीस, तो पूरा पूरा कट रहा है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बीस। ठीक है, समझ गए। फिफ्टीन सेकेंड का क्वेश्चन था, जैसा आप थंबनेल में लिखा देख रहे हो कि तीस सेकंड में क्वेश्चन को कैसे करना है पेपर में। अब ये क्वेश्चन है, यहाँ पे दो इक्वेशन है, एक्स और वाई का मान ज्ञात करना है। देखो अगर इसको आप सोल्व करोगे तो वैसे भी हो जाएगी, स्क्वायर को हटा के इधर ले आएंगे, ठीक है। बट मैं अगर यहाँ पे ऑप्शन की हेल्प लूँ, अगर मैं ऑप्शन की हेल्प लूँ तो उससे भी कर सकते हैं हम। मैंने सोचा देखो ध्यान से क्या होगा, अगर मैं इस रूट को हटाता हूँ तो इधर 49 हो जाएगा और ये y प्लस टू। क्लियर है? किसी का मैसेज आ गया था, चलिए कोई नहीं। 49 हो जाएगा, x minus one y plus two. अब मैं देख रहा हूँ अगर मैं यहाँ कुछ वैल्यू रखूंगा ना तो 49 में इतनी बड़ी वैल्यू तो रखी नहीं जाएगी, ये ऑप्शन हट गया। मैं ऑप्शन से कर रहा हूँ इस क्वेश्चन को, ठीक है। इक्वेशन बना के कोई फायदा नहीं है, ये क्वेश्चन ऑप्शन से इजीली होगा। यही चीज़ हमें सीखनी है इस सेशन में कि हम क्वेश्चन को कैसे टैकल करेंगे पेपर में होगा। तो मैंने देखा, मैं छोटा ऑप्शन रख के देखता हूँ, ये तो क्लियर हो गया, बी नहीं होगा। डी को रख के देखा, आठ एक एक्स की वैल्यू आठ रखी तो आठ माइनस एक सात, और वाई की वैल्यू पाँच रखी, पाँच प्लस दो सात, और सात गुना सात फोर्टी नाइन। तो मेरा इसी से पता चल गया बी डी ऑप्शन सही होगा। अब आप सोच रहे हो कि सर आपको तो याद होगा, मेरे को कुछ याद नहीं है, मैं आपके साथ सॉल्व कर रहा हूँ क्वेश्चन, ठीक है। मैंने बस ये देखा कि फोर्टी नाइन है और इसमें ऐसी कुछ वैल्यू रखूँ जो छोटी वैल्यू हो, क्योंकि छोटी वैल्यू का मल्टीपल ही पचास के आसपास आएगा। तो मैंने इससे शुरू किया। आप ना ये ऑप्शन से भी शुरू कर सकते हो इतने, बस जैसे आप यहाँ देखोगे ना पंद्रह माइनस एक चौदह और बारह प्लस दो चौदह, चौदह गुना चौदह आपको पता चल जाएगा नहीं होगा। ऐसी बारह गुना बारह माइनस एक ग्यारह, सोलह प्लस दो अट्ठारह, ये भी नहीं होगा। ऐसी पचास सैंतालीस, तो हमने चेक किया आठ पाँच से हमारा आंसर आ गया पहले ऑप्शन से ही, ठीक है। नेक्स्ट आगे करते हैं, ये वाला क्वेश्चन कीजिए, कीजिए जल्दी। एक पॉइंट है, ठीक है, एक पॉइंट, उससे X and Y metre away from the foot of tree on either side of its the of either side of it, एक पेड़ है, ठीक है, देखिए एक पेड़ है, ठीक है, ऐसे कुछ एंगल बताए गए हैं। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ लेता हूं मैं आगे। क्या कहते हैं, एंगल ऑफ एलिवेशन, एक का अल्फा है और एक का बीटा है। ठीक है, अगर मैं बीटा को ये बोल सकता हूँ 90 माइनस अल्फा, क्योंकि हमें क्वेश्चन में गिवन है। ठीक है, हमें क्या निकालनी है, इसकी हाइट निकालनी है एच। तो अगर मैं बोलूँ टेन अल्फा कितना होगा, टेन आंसर तो मैं आपको डायरेक्टली भी बता सकता हूँ, बट फिर भी समझ लीजिए, टेन अल्फा कितना होगा इसका, टेन अल्फा कितना हो जाएगा, तो टेन अल्फा होता है क्या, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ये बोला गया ये एक्स दूरी पे और ये वाई दूरी पे, ठीक है, तो एच अपॉन में एक्स हो जाएगा। ऐसी टेन नाइन्टी माइनस अल्फा ये क्या हो जाएगा, ये एच अपॉन में वाई हो जाएगा। ठीक है, क्लियर इतनी बात, टेन अल्फा और टेन नाइन्टी माइनस अल्फा। अब आपको एक नाइन्टी माइनस अल्फा को मैं बीटा भी बोल सकता हूं ना, क्लियर है ना इतनी बात। तो, तो अब ध्यान से देखना आप इसको। अगर मैं यहां बात करूं टेन नाइन्टी माइनस अल्फा की, तो देखिए अभी आपका एंगल है टेन नाइन्टी माइनस अल्फा। अगर मैं बोलूं, देखो ऐसे क्वाड्रेंट आपको बनाने आते होंगे, जिसको पता है अच्छी बात है, टेन नाइन्टी माइनस अल्फा को हम क्या बोल सकते हैं, कोट अल्फा। अगर 90 से कुछ माइनस करते हैं तो इस वाले क्वाड्रेंट में सारी चीज़ें पॉजिटिव होती हैं, और जब 90 से इधर कुछ माइनस करते हैं तो वो कोफिशिएंट मतलब जो टेन होता है वो अपना फंक्शन चेंज कर देता है, कोट हो जाता है। ठीक है, टेन का कोट होता है ना, टेन का कोट। अब मेरे पास जगह नहीं है तो मैं कुछ इरेज कर लेता हूँ, जैसे यहीं पे इरेज कर लेता हूँ, तो मुझे पता चल गया टेन नाइन्टी माइनस अल्फा क्या हो जाएगा, कोट अल्फा हो जाएगा। ठीक है, इतनी बात आ गई समझ में। तो देखिए टेन नाइन्टी माइनस अल्फा क्या हो जाएगा, कोट, ओहो कोट अल्फा हो गया। क्लियर है। अब कोट अल्फा को आप पता है ये भी बोल सकते हो ना वन बाई टेन अल्फा, ठीक है, वन बाई टेन अल्फा बोल सकते हो। तो ध्यान से देखना, अगर मैं इन दोनों इस वाली फर्स्ट इक्वेशन की टेन, देखो वन बाई टेन अल्फा किसके बराबर हो जाएगा, एच बाई वाई के बराबर हो जाएगा। ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, टेन अल्फा इन दोनों इक्वेशन को ये फर्स्ट, इसको मैं बोल देता हूं मैं फर्स्ट इक्वेशन और इसको सेकंड। अब इन दोनों को ना मल्टीप्लाई कर दूंगा मैं, तो मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा देखना, अभी जगह नहीं बची है, मेरे को रफ करना पड़ेगा, इधर वाला रफ कर लेते हैं एक बार, कुछ साउंड हो रहा होगा वो रफिंग रफ करने की वजह से होता है। ठीक है, तो चलिए, तो मैंने जब दोनों इक्वेशन को डिवाइड किया तो मुझे क्या मिला, टेन अल्फा अपॉन में, इसको मैं अगर डिवाइड मतलब गुणा करूंगा तो इससे ये कट जाएगा ना, देखो कैसे, यहाँ पे लिख रहा हूँ फिर इसको हटा दूंगा, tan alpha into one by tan alpha, इससे ये कट जाएगा। ठीक है, तो इसको हटा रहा हूं, इधर तो बचेगा वन, इधर क्या बचेगा, वन बराबर एच बाय एक्स इंटू क्या हो जाएगा, एच बाय वाई। अब सोचोगे सर इसमें एच बाय वाई क्यों पुट किया, क्योंकि मल्टीप्लाई किया है ना, और वन बाय टेन अल्फा की वैल्यू तो एच बाय वाई थी। अब यहाँ से देखो क्या निकला, एच स्क्वायर बराबर इधर ये एक्स वाई मल्टीप्लाई होकर उधर चला जाएगा एक्स वाई, और एच क्या आ जाएगा रूट एक्स वाई। ये थोड़ी जगह कम थी इसलिए समझाने में टाइम ज़्यादा लग जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, H is equal to root X Y. तो हाइट क्या हो जाएगी, एक्स और वाई का रूट। तो देखिए इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, अब सारा रफ कर रहा हूं मैं, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है हमारा। Next question, if the number 150 is increased by 30% then what is the value of, then what is the increased value. तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। अगर इफ द नंबर डेढ़ सौ is increased by thirty percent, अब को आप कैसे करोगे, डेढ़ सौ का दस परसेंट आपको पता है कितना होता है, पंद्रह, तीस परसेंट बढ़ाना है तो इसको तीन से गुना कर दो, पैंतालीस, ठीक है। तो what is the increased value, तो डेढ़ सौ में पैंतालीस जोड़ दोगे तो कितना आ जाएगा, इसमें डेढ़ सौ में पैंतालीस जोड़ दोगे तो एक सौ पचानवे आ जाएगा आपका आंसर। देखो मैंने कर दिया ना दस सेकंड में क्वेश्चन, पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, पेपर आपको बाद में बताऊंगा मैं जब पूरा हो जाएगा हमारा ये। अभी एक बच्चे का डाउट था, इसको देख लेते हैं। आपको शायद क्वेश्चन थोड़ा कम दिख रहा होगा, मैं बोल दूंगा। एक ट्रेन दो व्यक्ति को जो समान दिशा में तीन किलोमीटर और पाँच किलोमीटर की चाल से चलता है, ट्रेन उसे दस सेकंड और ग्यारह सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की चाल होगी। ये डाउट है तो इसलिए आपको इसके लिए मैं थर्टी सेकंड दे रहा हूं, आपको करना है, करिए। तो ध्यान से देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे। हमें डिस्टेंस नहीं पता, मैंने मान लिया इसका डिस्टेंस है वाई, ठीक है, जो ट्रेन चल रही है। अब यह क्या बोला है क्वेश्चन में, एक ट्रेन दो व्यक्ति को जो समान दिशा में चल रहे हैं, समान दिशा में जब भी चलते हैं तो आपको पता है क्या होता है, माइनस होते हैं ना, तो समान दिशा में चलते हैं तो मैंने ट्रेन की स्पीड मान ली एक्स, एक्स में से अगर इस, ये हमारा डिस्टेंस हो गया, ये स्पीड हो गया, तो अब टाइम, टाइम के बराबर आएगा ना, ये फॉर्मूला पता है ना, speed is equal to distance upon time, time उधर चला जाता है, स्पीड इधर आ गई हमारी, ठीक है। तो ये किसके बराबर दिया हुआ है हमें, ग्यारह के बराबर, नहीं सॉरी दस के बराबर दिया हुआ है क्वेश्चन में। ऐसी दूसरी इक्वेशन बनाऊंगा वाई अपॉन में एक्स माइनस फाइव, तो जब कितना लग रहा है टाइम, ग्यारह सेकेंड, ऐसा ही है ना क्वेश्चन। तो अब कुछ नहीं है, हो गया आसान क्वेश्चन। देखो क्या करना है, यहां से वाई की इक्वेशन बन जाएगी क्या, टेन एक्स माइनस थ्री, और यहां से वाई की इक्वेशन बन जाएगी eleven x minus five. अब देखो y की दो वैल्यू आ गई, दोनों को बराबर रख दूंगा। तो मैं अब इसको रफ कर रफ कर देता हूं ऊपर से थोड़ा सा। ये इक्वेशन तो हमने लिख लिया ना, तो देखिए इतना हो गया अपना। अब समझिए आगे, अब मैंने दोनों इक्वेशन को बराबर रखना है, टेन एक्स माइनस थ्री और इलेवन एक्स माइनस फाइव, ठीक है। अब आप सोच रहे हो कि सर ये तो जो आपकी स्पीड दी है किलोमीटर पर आवर में दी है, टाइम हमारा सेकंड में दिया, तो आपने चेंज क्यों नहीं किया? देखो भाई अगर मैं टाइम को चेंज भी करूंगा तो यहाँ साठ गुना साठ होगा और इधर भी तो वो कट जाएगा, इसलिए इस क्वेश्चन में टाइम को चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो अब यहाँ पे सोल्व कर ले इसको, क्या आएगा, ten x minus thirty, eleven x minus fifty five, और यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पच्चीस। सोल्व करके देख लेना, तो इसका आंसर हो जाएगा पच्चीस किलोमीटर प्रति आवर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसे करना था बच्चा, ठीक है भाई। आपका डाउट क्लियर हो गया। डाउट भी मैंने बीच बीच में डालनी जो डाउट मेरे पास आए थे। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, पच्चीस kilometre per hour, C option. Next question, Leela is twenty four year older than her son. Leela अपने पुत्र से चौबीस वर्ष बड़ी है। अगर उनकी एज का अनुपात दिया हुआ है तो बहुत आसान क्वेश्चन है। देखो उनकी एज का अनुपात दिया, लीला और उसका सन मान लेते हैं, तेईस अनुपात ग्यारह दिया हुआ है, ठीक है भाई। और इनके बीच का जो फर्क बताया गया वो कितना है, चौबीस साल। तो देखो ध्यान से यहाँ पे कितना फर्क है, ग्यारह दूनी बाईस और यहाँ पे बारह का फर्क है, और असलियत में क्वेश्चन में कितने का फर्क बताया, चौबीस का। तो यहाँ से पता चला एक बराबर दो, ठीक है। आप सोच रहे हो कि सर इतने इजी क्वेश्चन थोड़ी आते हैं पेपर में, पेपर में आए और ऐसा ही नहीं है कोई ग्रेजुएट लेवल का पेपर है, ठीक है। ऐसे नहीं बोल रहा मैं कोई ग्रुप डी का पेपर होगा या टेंथ पास पेपर होगा, नहीं, ग्रेजुएट लेवल का पेपर है, ठीक है। तो आपको बताऊंगा बाद में इसका नाम। तो एक बराबर दो पूछा किसका है, लीला की उम्र पूछी है, तो तेईस बराबर एक बराबर दो, तो तेईस बराबर इसका दुगना फोर्टी सिक्स ईयर, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हो रहे हैं ना तीस सेकंड में, बहुत आसान क्वेश्चन है। अगर बीस आदमी, यदि बीस पुरुष छह दिन में छप्पन मीटर लंबी दीवार बना सकते हैं, तो पैंतीस पुरुष तीन दिन में कितनी दीवार बनाएंगे? एमडीएच मसाला सबने सुना है, तो एमडीएच लगाएंगे इसमें। आप रोक के करो वीडियो, क्वेश्चन देखते रोक लिया करो। बीस गुना छह गुना छप्पन, ठीक है, छह गुना छप्पन कैसे हो जाएगा भाई? बीस आदमी, देखो एम डी एच होता है ना, तो जो ये छप्पन मीटर है तो हमारा वर्क है ना, तो नीचे आएगा वर्क छप्पन। यही गलती कर देते हैं हम जल्दी जल्दी में। पैंतीस गुना में तीन अपॉन में एक्स, तो यहाँ पे देखोगे पाँच चौक बीस, पाँच सत्ते पैंतीस, देखते हैं आंसर आ जाएगा क्या।
तीन दूनी छः, और कुछ कट रहा है, चार दूनी आठ हो गया, आठ सात तो छप्पन, ठीक है। एक्स इधर चला जाएगा और ये सात इधर, तो एक्स बराबर फोर्टी नाइन आ जाएगा। तो इसका आंसर कितना हो गया, सी ऑप्शन फोर्टी नाइन मीटर। तो उनचास मीटर का दीवार बनाई जा सकती है पैंतीस आदमी और तीन दिन में। अगला क्वेश्चन, यहाँ पे दो क्वेश्चन लगे हुए हैं, कोई नहीं, हमने आगे भी लगाया, हाँ एक ही करना है, ये वाला भी मत करना, ऊपर वाला क्वेश्चन करिए आप, ये नहीं करना है अभी। एक ट्रेन एक पोल को बीस सेकंड में पार करती है और एक साइकिलिस्ट है वो अपोजिट डायरेक्शन में आ रहा है, उसको पाँच किलोमीटर प्रति आवर से उसको अट्ठारह सेकंड में पास करती है। देखो एक फॉर्मूला आपने पढ़ा है, इस फॉर्मूले को हमेशा याद रखना time and time and distance में, speed is equal to distance upon में टाइम, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या बोला है, एक ट्रेन एक पोल को बीस सेकंड में पार कर देती है, ठीक है। तो स्पीड क्या हो जाएगी उसकी, मैंने डिस्टेंस माना हुआ है एक्स, अभी मुझे नहीं पता कितना है, और बीस, ठीक है, ये हो जाएगी। अब एक साइकिलिस्ट क्या होता है, अपोजिट डायरेक्शन से आता है, तो क्या होगी, एस प्लस पाँच होगी ना, ध्यान से देखना भाई, एस प्लस पाँच मैं तो इक्वेशन से करा रहा हूँ, वैसे तो और भी इजी तरीके से हो जाता है जिसके कंसेप्ट क्लियर है, बट अगर मैं उससे करा दूंगा तो आपको समझ नहीं आएगा, आप सोचोगे क्या करा दिया एकदम से, ठीक है। एस प्लस पाँच क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में है, और पाँच भी क्यों करेंगे इसको, इसका सेकंड में बदलने के लिए क्या करते हैं भाई, जब पाँच किलोमीटर प्रति आवर है उसको पाँच बटे अट्ठारह से कर देते हैं ना, याद होगा, तो क्या हो जाएगा पच्चीस बटे अट्ठारह, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा पच्चीस बटे अट्ठारह, मैंने इसका पूरे का एलसीएम ले लिया तो एटीन एस हो गया यहाँ पे, ठीक है, नीचे अट्ठारह ही है। रुक जा मैं दोबारा लिखता हूँ इसको अच्छे से, ऊपर करके लिखते हैं थोड़ा सा। फॉर्मूला तो आपको पता ही है, पहली इक्वेशन बनी भाई एस बराबर क्या आया, डिस्टेंस अपॉन में ट्वेंटी सेकेंड। दूसरे से क्या पता चला, एलसीएम ले लिया मैंने, ये इतनी बात बता दी थी ना, अट्ठारह एस प्लस पच्चीस बटे में अट्ठारह, और इधर डिस्टेंस क्या आ जाएगा नहीं पता, ठीक है। ट्रेन की स्पीड हमें बतानी है, मैं तो दो इक्वेशन बना रहा हूँ और कंपेयर कर, ये इतना टाइम टेकिंग नहीं है, बस आपको समझा रहा हूँ इसीलिए, जिससे आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो, पेपर में कभी क्वेश्चन नहीं फंसेगा। मैं इस क्वेश्चन को दस सेकंड में कर लेता हूँ, नीचे टाइम कितना लग रहा है अट्ठारह सेकंड, तो देखो अट्ठारह से अट्ठारह कट गई, एक डिस्टेंस की इक्वेशन ये बनी और एक डिस्टेंस की इक्वेशन क्या बनी ट्वेंटी एस, ठीक है। तो मैं दोनों को बराबर रखने वाला हूँ, देखना कैसे, इसको मैं रफ कर दूं पूरे को, चलो यहीं पे कर लेते हैं बीच में छोटा सा कलर चेंज करके। ट्वेंटी एस बराबर इधर से कितना आएगा eighteen S plus twenty five, ठीक है। तो यहां से कितना आ जाएगा टू एस बराबर कितना बचेगा? पच्चीस ही बचेगा। एस बराबर ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अब देखो इसमें आप सोच रहे हो आंसर नहीं आया है, ये हमारी यूनिट है मीटर पर सेकंड में भी, क्योंकि हमने मीटर पर सेकंड में हर चीज को सोल्व किया था ना। अब इसको किलोमीटर पर आवर में चेंज कर लेना है, किससे किससे करोगे? अट्ठारह बट्टे पाँच से गुना करके। तो मैं एक बार रफ करके देखता हूँ, क्या पता हमने कुछ गलती कर दी हो, इसलिए उस चीज को भी देख लेंगे, ठीक है। चलिए मैं इसको करता हूँ। देखिए भाई बारह पॉइंट पाँच था, पॉइंट हटाया नीचे दस आ गया। इसको मैंने अट्ठारह बटे पाँच से गुना किया तो पाँच से कटेंगे इसको, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, दो नीम अट्ठारह, पाँच नीम पैंतालीस। तो आ गया ना सही आंसर। तो देखो कितना आसान क्वेश्चन था। क्लियर है, कर लोगे आप इसको? चलिए तो मैं आगे चलूं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है। आ रहा है ना समझ में? मिक्स क्वेश्चन है, पेपर में यही क्वेश्चन आते हैं और कंफ्यूजन में जल्दी जल्दी से हमसे होते नहीं है, और फिर हम बाद में सोचते हैं कि सर हमसे तो हुआ ही नहीं, आके बोलते हो आप सभी। देखो A and B are supplementary. Supplementary का मतलब क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट्री का तो मतलब होता है दो एंगल का सम नब्बे डिग्री। सप्लीमेंट्री का सम क्या मतलब क्या होता है? दो एंगल का सम एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। संपूरक का, ये पूरक है, ये संपूरक है। तो अब हमें संपूरक दिया हुआ है, तो देखो मैं क्या करूंगा, मैं मान लूं कुछ भी एंगल मानने हैं, जब भी ऑप्शन ना ऐसे हो न्यूमेरिकल वैल्यू में, तो मैंने आपको सिखाया भी है, जिसने मेरे से पहले ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी हुई है, कि आपको सीधा किससे कर लेना है, वैल्यू रख लेनी है एंगल की। अब मुझे पता है कि दोनों एंगल को अगर मैं नब्बे नब्बे रख लूँ तो एक सौ अस्सी हो जाएगा जोड़, जो क्वेश्चन में बात बोली वो भी पूरी हो जाएगी। तो मैंने नब्बे रखा, कोस ए नब्बे जीरो, कोस बी नब्बे जीरो, तो ये तो जीरो हो गई इधर वाली टर्म। साइन ए नब्बे वन, साइन बी नब्बे, मतलब बी की वैल्यू नब्बे रखी तो ये भी one, one into one one, और आगे माइनस था तो माइनस वन, ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है। बहुत से बच्चों से नहीं होता ये क्वेश्चन भी, और इतना इजी क्वेश्चन होता है छोड़ के आ जाते हैं। बताओ दस सेकंड से ज्यादा का था। अब ये क्वेश्चन देखिए, which of this will have the least area, सबसे कम एरिया किसका होगा? A regular hexagon of side one unit. देखो उसने क्या बोला है, एक रेगुलर हेक्सागन ले लो साइड वन यूनिट का। देखो हेक्सागन कैसे होता है, ऐसे होता है ना कुछ, ठीक है। अगर मैं आपको पता है ये रेगुलर हेक्सागन मैंने आपको सिखा भी दिया है, तो mensuration पढ़ लेना जाके, हेक्सागन का क्वेश्चन कराया था उसमें। ये छह इक्विलेटरल ट्रायंगल में डिवाइड होता है, मतलब छह बराबर त्रिभुजों में ये बट जाता है। तो इसका एरिया क्या होगा, छह गुना जो इक्विलेटरल बराबर वाले त्रिभुज होते हैं उनका होता है root three by four A square. A कितना है वन, ठीक है, वन का स्क्वायर वन, तो यहाँ से सोल्व करोगे तो ये कितना आ जाएगा, दो तीन छः, दो दूनी चार, three root three by two, पहले का है three root three by two, ठीक है। अगले का देखें, a circle of radius one unit pi r square, तो बाईस बटे सात आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। ए स्क्वायर ऑफ साइड चौबीस रूट बारह यूनिट, तो चौबीस रूट बारह यूनिट का क्या आएगा, तो इसका तो बहुत बड़ा आना है, क्या पूछा है, सबसे कम पूछा है। देखो चौबीस गुना चौबीस ही करोगे तो बहुत बड़ा चला जाएगा। अब कंपैरिजन रह गया किसमें, इन दोनों में, तो इसका भी पता है आपको थ्री पॉइंट वन फोर होता है, ठीक है। और इधर ध्यान से देखोगे क्या हो जाएगा, थ्री रूट थ्री, तो देखो यहाँ पर रूट थ्री की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए थोड़ी सी, ये होती है, और नीचे कितना है, टू है, ठीक है। अब आप इसको गुना कर लो एक बार, भाई इतना तो करना पड़ेगा, क्योंकि आप देखो यहाँ पे भी देखोगे ना, इसको गुना करने पे लगभग लगभग कितना आएगा, ये आपका पाँच से कम आने वाला, छह से कम आने वाला है, तो आपकी ना सबसे छोटी वैल्यू क्या होगी, यही होने वाली है। कैसे, देखो इसको गुना करोगे छह से छोटा आएगा, क्योंकि तीन दूनी छह होता है, इसको इससे गुना करोगे छह से छोटा आएगा कुछ, और दो से भाग दोगे तो क्या हो जाएगा, और भी छोटा हो जाएगा। और ये मतलब छह, अगर मैं छह को ही दो से भाग देता हूँ तो तीन हो जाता है ना, अगर मैं छह से छोटी संख्या को दो से भाग दूंगा तो वो कुछ टू पॉइंट समथिंग होगी, और ये पहले थ्री पॉइंट वन फोर है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन, मतलब बी ऑप्शन हो जाएगा, एक इकाई वाले ए रेगुलर हेक्सागन, नहीं ये तो बी ऑप्शन तो व्रत है ना, हाँ ये हो जाएगा इसका, ए ही होगा, ठीक है। <coughs> सॉरी, चले नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये रहा अगला क्वेश्चन, बताइएगा मुझे, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका। लगभग हमने अभी तक पंद्रह क्वेश्चन कर लिए हैं और आपकी क्लास का टाइम हुआ है बीस से तेईस मिनट, उसमें देखो मैं समझा भी रहा हूँ, तो मतलब क्वेश्चन तो आपको पता ही है ट्वेंटी सेकंड्स में हो रहा है, समझाने में टाइम लग जाता है। क्या कहता है, एक नंबर है, अगर उसको पंद्रह से विभाजित करने पर शेषफल बारह बचता है, ठीक है। आपने मुझसे नंबर सिस्टम तो पढ़ा ही है ना, ये क्वेश्चन उसी से होगा और कराया भी है शायद मैंने। देखो इंग्लिश में क्वेश्चन पढ़ लेते हैं एक बार, ठीक है। बारह बचता है, अगर another number when divided by five, कोई दूसरा नंबर है, अगर उसको पांच से भाग देते हैं तो उसका रिमाइंडर दो बचता है। What is the remainder when their sum is divided by five. देखो कुछ नहीं है, मैं बोलूं अगर कोई बारह ही है, आपको एक चीज सिखाई थी भाई, बारह को भी अगर हम पंद्रह से भाग देंगे तो ये भी बारह ही रिमाइंडर देगा, तो मैंने बारह ही मान ली। ऐसे ही अगर हम दो को अगर पांच से भाग देंगे तो ये दो ही रिमाइंडर देगा। और क्या कहता है फिर उन दोनों का जोड़, तो बारह प्लस दो करना था आपको, इसमें चौदह आएगा, और चौदह को अगर पांच से भाग देंगे तो रिमाइंडर क्या बचेगा, पांच दूनी दस, चार रिमाइंडर बचेगा ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चार। क्लियर है?
तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ऐसे करना है इस क्वेश्चन को, जिसको ये चीजें नहीं आती हैं प्लेलिस्ट में जाना, मैथ्स पढ़ी हुई है वहां पे आपके लिए पूरी प्लेलिस्ट बना के, mensuration चैप्टर हो चुका है, नंबर सिस्टम, मिक्सचर एलिगेशन, वो सब आप जाके वहां पे कर सकते हैं, ठीक है। अभी नेक्स्ट हम अर्थमेटिक का बहुत अच्छा चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। आप जब तक अगर सजेशन देना चाहते हो तो Telegram पे आप बता सकते हो कि सर ये वाला चैप्टर कराना, ये हमसे प्रॉब्लम हो रही है इसको करने में। देखिए एक क्वेश्चन था बच्चे का, देख लेते हैं इसको कैसे होगा। Durga walks पाँच kilometre from her home to school in sixty minute, ठीक है, और वापिस आ रही है पंद्रह किलोमीटर। तो मुझे पता है डिस्टेंस तो बराबर है दोनों टाइम आते टाइम, ठीक है, पाँच किलोमीटर है दोनों टाइम तरफ से, ठीक है। तो अगर इसको जाने में एक घंटा लगता है तो पाँच किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही होगी, और वापिस का तो इन्होंने डायरेक्ट बता दिया पंद्रह किलोमीटर पर आवर से आ रही है। तो आपको पता है उसके बाद क्या बोला इन्होंने क्वेश्चन में, उसकी बहन स्मृति अपनी बहन दुर्गा के औसत साल से जाती और आती है। Her sister Smriti makes the same round trip but does, देखो ये ना हिंदी और इंग्लिश में क्वेश्चन अलग है, ठीक है, इसलिए आंसर हमारा ऑप्शन से अलग आ सकता है। वैसे तो इसमें ऑप्शन है ही नहीं, बट जिसने भेजा उसके लिए मैं बता रहा हूँ कि ऑप्शन से अलग आ सकता है इसका आंसर, क्योंकि देखो हिंदी में क्या बोला है, उसकी बहन स्मृति अपनी बहन दुर्गा के औसत साल से जाती और आती है, और यहाँ पे हाफ ऑफ दुर्गा बोल दिया है, ठीक है। तो ये वर्ड थोड़ा सा अलग है दोनों क्वेश्चन में, दोनों लैंग्वेज से करके दिखा रहा हूँ आपको इसलिए, ठीक है। आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा टू एक्स वाई अपॉन में एक्स प्लस वाई, तो वही लगाऊंगा मैं इसमें। तो वो लगाया तो क्या आ गया, दो गुना पाँच गुना पंद्रह अपॉन में पंद्रह प्लस पाँच बीस, ये दस से बीस कट गया, दो पे जाएगा, दो से इसको काटा तो साढ़े सात आ गया मेरा, ठीक है। आप पहले हिंदी से कर लेते हैं। अगर वो इसकी एवरेज स्पीड से आती और जाती है, क्या करती है, इसकी एवरेज स्पीड से आएगी और जाएगी, तो आपको पता है भाई देखो अगर मैंने डिस्टेंस कितना हो जाता है, पाँच और पाँच दस हो जाएगा डिस्टेंस। अगर वो दस किलोमीटर दस किलोमीटर साढ़े सात की स्पीड से आए और जाए, ध्यान से सुनना, साढ़े सात की स्पीड से आती है और जाती है, तो देखो इसको एक बेस, वैसे तो सोल्व कर लोगे कैलकुलेशन से, आप यहाँ पे अंदाजा भी लगा सकते हो भाई, साढ़े सात की स्पीड से जाएगी तो साढ़े सात किलोमीटर वो साठ मिनट में चली जाएगी, बचा ढाई किलोमीटर कितनी मिनट में जाएगी, बीस मिनट में, ठीक है। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, अस्सी मिनट। क्लियर है भाई ये बात इतनी? अगर आपको इसको सोल्व करना है तो सोल्व कर लो, यहाँ से जो टाइम निकल के आएगा वो आवर में निकल के आएगा और उसको फिर मिनट में कन्वर्ट कर लेना है। मिनट में इसके ऑप्शन ऑप्शन कट गए हैं मैं क्रॉप करते टाइम, ठीक है। अब इंग्लिश में बात करोगे, इंग्लिश में क्वेश्चन सोल्व करना है तो इंग्लिश में अलग आंसर आएगा। उसने कितना बोला है, साढ़े सात का भी आधा, तो इसका आधा कितना हो जाएगा, तीन पॉइंट दो पाँच। अगर मैं इसको फ्रैक्शन में लिखूं तो ये हो जाएगा तेरह बटे चार। उसको इतना इतनी स्पीड से जाना है कितने किलोमीटर, दस किलोमीटर, दस गुना में चार ऊपर चला जाएगा, तेरह नीचे, तो चालीस बटे तेरह, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, तीन सही एक बटे तेरह घंटे लगेंगे, और इसको आप मिनट में चेंज करना चाहो तो मिनट में, ठीक है। तो भाई ये क्वेश्चन हिंदी में सही था ऑप्शन के हिसाब से, क्योंकि मेरे को तो ऑप्शन याद है इसके, क्योंकि डाउट पूछा था तो मैंने उसको बताया भी था ये। क्लियर, आगे चले। अगला क्वेश्चन ये देखिए, लग रहा होगा बहुत आसान क्वेश्चन है, पर बच्चे इसमें भी फंस जाते हैं। कैसे करोगे, देखो बिल्कुल बेसिक से करना है इस क्वेश्चन को, जिसका थोड़ा सा माइंड अच्छा है कैलकुलेशन में वो तो कर लेगा माइंड में। देखो जीरो पॉइंट कितनी है, चार जीरो है ना, एक दो तीन चार अट्ठासी डिवाइडेड बाय जीरो पॉइंट ग्यारह। अगर मैं पॉइंट हटा दूंगा तो ये पॉइंट यहां से हटके यहां आ जाएगा। क्लियर, क्लियर ना इतना बात। अब यहां से भी हटाऊंगा तो नीचे क्या आ जाएगा, एक दो तीन चार, चार जीरो आ जाएंगी। अब ग्यारह से इसको काटा मैंने, आठ पे गया, ठीक है। अब क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट कितने बाद, चार अंकों बाद लग जाएगा, तो ये इसका आंसर होगा, ठीक है। जल्दबाजी में गलत हो जाता है क्वेश्चन, तो इसको आपको ध्यान से करना है। बच्चे सोचते हैं बहुत आसान है, जल्दी से कर देते हैं, फिर पॉइंट्स में गड़बड़ हो जाती है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा, ये लास्ट क्वेश्चन आज का हमारा, इसको कर लेते हैं। क्वेश्चंस तो और भी हैं बट हम बाद में करेंगे, अब कल वाली क्लास में, ठीक है। ये पेपर हमारा दो क्लास में पूरा डिस्कस होगा, क्योंकि आपको पता है एक पेपर को डिस्कस करने के लिए मैथ्स का हमें टाइम तो चाहिए ही। तो हम इस लास्ट क्वेश्चन को और देख लेते हैं एक बार, क्या हो जाएगा। ये था क्वेश्चन, दो व्हीकल है, एक ऐसे लाइन बना लेता हूं मैं यहाँ पे, ये पी पॉइंट है, एक क्यू पॉइंट है, एक पी से शुरू करता है और एक क्यू से शुरू करता है, ठीक है। एक पी की तरफ, पी से क्यू की तरफ जाएगा और एक क्यू से पी की तरफ जाएगा। एक दूसरे को पार करने के बाद, यहाँ पे हमने पार किया, ये सात बटे दो आवर लेता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है, जिसको फॉर्मूला याद नहीं हो कर नहीं पाता है। और दूसरे वान मतलब नीचे वाले की मान ली हमने सत्तर किलोमीटर स्पीड दी हुई है, ठीक है, तो इसकी स्पीड बतानी है। और जिसको आता होगा ना वो तो फॉर्मूला लगाएगा फटाफट। देखो एक फॉर्मूला लिख रहा हूं मैं आपके लिए, जब चैप्टर पढ़ाऊंगा तो बहुत डीप पढ़ाऊंगा। तो फॉर्मूला क्या होता है, एस वन अपॉन में एस टू बराबर रूट टी टू अपॉन में टी वन। इतना करना है मेरे को, ध्यान से समझना आप। देखो क्या होगा, अब मैं इस फॉर्मूले को भी हटा रहा हूं, अब मैं डायरेक्ट इसमें वैल्यू पुट करूंगा क्योंकि जगह की कमी है। एस वन हमें निकालनी है, एस टू दी हुई है सत्तर बराबर रूट सात बटे दो, ठीक है, और दूसरी क्या है गुना में अट्ठारह बटे में सात, ठीक है। ध्यान से देखना क्या आ गया रूट में, उनचास बटे में छत्तीस। इस रूट को सोल्व कर लोगे तो कितना आ जाएगा, सात बटे में छह। तो क्या आ जाएगा, एस वन बटे में सत्तर गुना में सात बटे में छह, ठीक है। तो इसको अब कर लो सोल्व, सत्तर उधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, सत्तर गुना सात कितना हो जाएगा ये चार सौ नब्बे, और चार सौ नब्बे बटे में छह, चार सौ नब्बे बटे में छः, तो छः अट्ठे अड़तालीस। कुछ गड़बड़ हुई है ना क्वेश्चन में हमसे करने में, क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ हुई है ना, इस क्वेश्चन में ही शायद एरर दिया होगा उन्होंने। एक बार और देख लेते हैं, क्योंकि चार सौ नब्बे बटे छः को डिवाइड करूंगा तो क्या आएगा, छः अट्ठे अड़तालीस, क्योंकि हमारा तो आवर में ही चल रहा है सब कुछ, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा, एट्टी वन। तो ये गलत हो गया, इसको ऐसे नहीं करना है, इसमें थोड़ा सा चेंज है। देखो होता यही है, द कंप्लीट क्रॉसिंग, अरे मेरे को हिंदी में देखना पड़ेगा, ये क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश में अलग तो नहीं है। एक पी से क्यू जाता है, क्यू से पी जाता है। After crossing each other they complete their journey seven by two hour और एटीन बाई सेवन आवर में, ठीक है। तो देखिए वही गलती हो गई थी हमसे, S one by S two है और इधर T two by T one था और मैंने पहले टी वन रख दिया था ऊपर, ठीक है। ऐसी सिली मिस्टेक हो जाती है, अब मैंने ध्यान से पढ़ा तो मेरे को दिख गई गलती अपनी, ठीक है। मैं आपको बता रहा था और मुझसे ही वो गलती हो गई। तो देखिए फॉर्मूले में क्या होगा, एस वन निकालना है, एस टू सत्तर है, रूट टी टू कितना दिया है अट्ठारह बटे सात, टी वन कितना दिया सात बटे में दो, तो यहां से कितना आएगा छह बटे में सात निकल के आएगा, सात से कट गया दस पे, तो एस वन कितना आ जाएगा साठ किलोमीटर पर आवर, ठीक है जी। तो इसका आंसर हो गया साठ किलोमीटर पर आवर। अब हमारे कुछ क्वेश्चन और बच गए हैं, वो हम कल वाली क्लास में करेंगे और फिर मैं आपको पेपर बताऊंगा, ठीक है। पेपर के लिए आप एक्साइटेड रहना, आपको पीडीएफ भी मिलेगी। वैसे वैसे पेपर का नाम बता दूंगा तो आप गूगल से भी फाइंड कर लोगे पेपर को, पर आपको इसकी पीडीएफ मिलेगी Telegram ग्रुप में पूरी के पूरी, बाद में आपको प्रैक्टिस करने के लिए दोबारा से, ठीक है। तो आप Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना हमारा, परीक्षा जोन के नाम से मिल जाएगा आपको। और अगर आप वहां से ना सर्च करना चाहें तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप फेसबुक ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर Telegram यूज नहीं करते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर कोई ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर देना, हम आपको रिप्लाई कर देंगे वहाँ पे और आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। तो चलिए, thank you very much. Session को Share कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा।